बहुत टाइम से लग रहा था कि Nikon को मिररलेस यूजर्स के लिए, खास तौर पे एंट्री लेवल यूजर्स के लिए कुछ अफोर्डेबल lenses निकालने चाहिए, तो शायद Nikon ने हमारी बात सुन ली और अब Nikon लेकर के आया है 40mm f2.0 और 28mm f2.8, जो कि अफोर्डेबल lenses हैं। और आज इस वीडियो के अंदर हम बात करेंगे इन दोनों lenses के बारे में। Hi, my name is Vipin Gaur, I am a fashion and advertising photographer और आज इस वीडियो के अंदर हम बात करने जा रहे हैं इन दोनों अमेजिंग lenses के बारे में, जो कि है 40mm f2.0 और दूसरा है 28mm f2.8। बहुत टाइम से जो एंट्री लेवल मिररलेस यूजर्स हैं, जो कि Z50 use कर रहे हैं या Z5 use कर रहे हैं, उनको ज़रूरत महसूस हो रही थी प्राइम lenses की जो कि अफोर्डेबल हों। सो बेसिकली वो कर ये रहे थे कि जो उनके पास पुराने lenses थे, जो कि एफ माउंट के lenses थे, उनको यूज़ कर रहे थे एफ टी ज़ी अडॉप्टर के साथ में। पर अब ऐसा करने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि अब आपके पास में ऑप्शन है ये दोनों नए लेंस। सो पहली चीज़ जो मैं आपको बता दूं कि जो एफ माउंट के जो lenses हैं, जिनको आप एफ टी ज़ी पे यूज़ कर रहे थे, उन lenses से बहुत ज़्यादा बेटर हैं ये दोनों lenses, क्योंकि इनकी जो फोकसिंग है वो बहुत ज़्यादा फास्ट है। एक चीज़ आप ध्यान में रखिएगा, मिररलेस कैमरास के ऊपर जब आप एफ टी ज़ी अडॉप्टर यूज़ करते हैं और उसके ऊपर आप एफ माउंट लेंस यूज़ करते हैं, तो क्वालिटी में तो कोई फ़र्क नहीं पड़ता, लेकिन जो फोकसिंग स्पीड है उस पर डेफिनेटली फ़र्क पड़ता है। तो अगर आप प्लान कर रहे हैं कि आप एफ माउंट का 35 mm या 50 mm को ख़रीदें और उसको एफ टी ज़ी पे यूज़ करें, तो उसको अब ऐसा करने की आपको ज़रूरत नहीं है, क्योंकि ये दोनों जो lenses हैं वो 20,000 की रेंज के lenses हैं और आप आराम से इनको अफोर्ड कर सकते हो। यार प्राइम लेंस आपको यूज़ करना है तो 20,000 कुछ भी नहीं है, बहुत अच्छी क्वालिटी है, बहुत अच्छा बुके आपको मिलने वाला है, लो लाइट के अंदर आप photography कर पाओगे। So overall these two lenses are very nice. So मैं यहाँ पे बहुत ज़्यादा टेक्निकल डिटेल्स में नहीं जाऊंगा एज यूजुअल, क्योंकि टेक्निकल डिटेल्स अगर आपको जाननी है तो वो आप जान सकते हैं, इनकी वेबसाइट पे चले जाइए, वहाँ पर सारी आपको टेक्निकल डिटेल्स मिल जाएंगी। मैं यहाँ पर आपके साथ शेयर करूंगा अपने एक्सपीरियंस। सो यहाँ पर सबसे पहली चीज़ जो आप ये देखेंगे कि ये दोनों lenses जो हैं वो प्लास्टिक के बने हुए हैं, लेकिन इनकी बिल्ड क्वालिटी बहुत बहुत बेहतरीन है। सो प्लास्टिक के होने के बावजूद भी ऐसा नहीं लगता कि किसी भी तरीके से सस्ते lenses हों। सो, इसको यहाँ पर आप खोलेंगे तो यहाँ पर जो इसका जो माउंट है वो माउंट भी प्लास्टिक का है, पर उससे कुछ फ़र्क नहीं पड़ता। एक चीज़ ज़रूर है, मुझे लगता है कि उतना ज़्यादा वेदर शील्डेड नहीं है, तो अगर आप इसको रेन में डस्ट में यूज़ करेंगे तो थोड़ा सा संभाल के यूज़ कीजिएगा, but I am not sure about that, पर ये मेरा अपना पर्सनल थॉट है। सो, एक बार इसको अब यहाँ पे रखते हैं। अब यहाँ पर हम कुछ बेसिक चीज़ों के बारे में जान लेते हैं, जैसे कि इनका वेट कितना है। दोनों lenses जो है डेढ़ सौ पौने दो सौ ग्राम के हैं, बहुत ही लाइट वेट है। जो 28 mm है उसका वजन जो है 150 ग्राम के आसपास है। वहीं जो 48 mm है उसका जो वेट है लगभग 170 ग्राम है, तो बहुत ही लाइट वेट है। दूसरी चीज़ अगर हम यहाँ पे बात करें कि इनका जो मिनिमम फोकसिंग डिस्टेंस है सो वो एक फुट के अंदर अंदर है। मैं यहाँ पे मीटर में आपको नहीं बता रहा हूँ, मैं आपको स्पेसिफिकली फुट में बता रहा हूँ ताकि आपको आइडिया लग जाए कि आप कितना क्लोज जा सकते हैं। सो, जो 40 mm है वो लगभग जो है पॉइंट नाइन फीट के आसपास है, यानी कि एक फीट के अंदर अंदर आप फोकसिंग में जा सकते हो। वहीं जो 28 mm है वो पॉइंट सिक्स के आसपास, पॉइंट सिक्स फीट के आसपास ये जा सकता है। अब दूसरी चीज़ ये है क्योंकि f2 है और f2.8 है तो बुके तो डेफिनेटली इसके अंदर अच्छा होगा ही, पर एक चीज़ को आपको ध्यान में रखना है कि जो 28 mm है वो वाइड है, उसका जो फील्ड ऑफ व्यू है वो काफ़ी ज़्यादा वाइड है। तो जितना भी ज़्यादा वाइड लेंस होगा उसके अंदर बुके उतना कम होगा क्योंकि वो ज़्यादा बड़ा फील्ड ऑफ व्यू कवर करता है। और वहीं जितना फील्ड ऑफ व्यू नैरो होता जाएगा, जब आप 40 पे जाते हैं, 50 पे जाते हैं, 85 पे जाते हैं, तो वहाँ पे बुके जो है वो बढ़ता चला जाता है, तो वहाँ पर आपको ज़्यादा बेटर आपको बुके मिलता है। सो ओवरऑल इन दोनों का बुके बहुत अच्छा है, जितना होना चाहिए इनकी फील्ड ऑफ व्यू के अकॉर्डिंगली उतना इनका बुके है। पर यहाँ पे कुछ चीज़ें ऐसी हैं जो कि मैं आपको ज़रूर बताना चाहूँगा। जब मैंने इन लेंसेज को यूज़ किया तो मुझे उसमें कुछ एक्सपीरियंसेस मेरे को हुए, जैसे कि जो एजेस हैं f2 के ऊपर या f2.8 के ऊपर, वो एजेस थोड़े से सॉफ्ट रहते हैं, थोड़ा सा कॉन्ट्रास्ट कम हो जाता है। और वो यूजुअली जितने भी आप लेंसेज के वाइडेस्ट अपर्चर पे जाएंगे तो वहां पर आपको सॉफ्टनेस या वहां पर आपको वो लेंस थोड़ा सा वीक दिखाई देता है। उसी तरीके से जब आप इन दोनों लेंसेज को यूज करते हैं तो 2.8 के ऊपर और 2 के ऊपर ये थोड़ा सा आपको वीक लगेगा, सॉफ्टनेस और कॉन्ट्रास्ट में थोड़ा कम होगा एजेस के ऊपर, लेकिन सेंटर बिल्कुल एब्सोल्यूट शार्प आपको मिलेगा। अब जैसे जैसे आप अपने अपर्चर को बढ़ाते चले जाएंगे, नैरो करते चले जाएंगे, वहां पर इसकी क्वालिटी इंप्रूव हो जाती है और कॉन्ट्रास्ट एक्चुअल में जो 40 है उसको आप 2.8 के ऊपर शूट करेंगे तो उसका कॉन्ट्रास्ट बहुत बेटर हो जाएगा, और वहीं 2.8 को जब आप f4 के ऊपर शूट करेंगे तो इसका कॉन्ट्रास्ट बढ़ जाता है। जब आप Z50 पे शूट करेंगे और वहां पर 40mm लगाएंगे तो उसको 1.5 कर लीजिएगा, जो कि आपका 60 mm बन जाएगा। सो एक्चुअली अगर आप देखें, जब आप पहले 50 mm को यूज कर रहे थे तो वो 75 mm बन जाता था, तो वो ना इधर रहता था ना उधर रहता था। सो यहां पर जब आप इसको यूज करेंगे तो आपको 60 mm बनेगा, तो आपको बहुत ही क्लोज टू 50 mm यानी क्लोज टू आईज आपको फील्ड ऑफ व्यू मिलेगा। और वहीं जो 28 mm है वो क्रॉप फ्रेम के ऊपर बन जाता है 42, और अब आपके पास में 42 और 60 दोनों ही रेंज आपके पास अवेलेबल हैं अगर आप क्रॉप फ्रेम यूज कर रहे हैं तो। अब अगर आप फुल फ्रेम यूजर हैं तो आपको यहाँ पे कोई भी क्रॉप अप्लाई करने की जरूरत नहीं है, ये बिल्कुल 40 और वाइड एंगल 28 के तरीके से काम करता है। मैंने जब इन लेंसेज को टेस्ट किया था तो मेरे पास Z7 II है, मैंने Z7 II के ऊपर इन लेंसेज को टेस्ट किया था बहुत ही अमेजिंग रिजल्ट्स हैं। क्रिएटिवली आप चाहें तो इसको आप यूज़ कर सकते हैं 2.8 के ऊपर और 2 के ऊपर, पर अगर आप प्रोडक्ट photography कर रहे हैं या आप इसको वेडिंग में यूज़ करना चाहते हैं या आप स्टूडियो में इसको यूज़ कर रहे हैं तो जो इसका स्वीट स्पॉट है जहां पर कि ये दोनों लेंसेज बेस्ट परफॉर्म करते हैं वो मेरे हिसाब से F4 से लेकर F8 तक ये दोनों लेंसेज बहुत अच्छे से परफॉर्म करते हैं। कि बेसिकली होता है कि जब आप हाई कॉन्ट्रास्ट रेशियो के अंदर चले जाते हैं तो वहां पर आपको एक पर्पल या ग्रीन कलर की फ्रिंजिंग मिलती है जो कि इन दोनों लेंसेज के अंदर आ जाती है, क्योंकि इसके ऊपर नैनो कोटिंग नहीं है। अब प्राइस कम है तो कहीं ना कहीं कुछ तो मिलेगा ही। पर जो चीज़ इन लेंसेज की खास है वो है इसका मिनिमम फोकसिंग डिस्टेंस जो कि काफ़ी कम है, और दूसरा है इसकी फोकसिंग स्पीड, इसकी फोकसिंग जो है वो बहुत ज़्यादा फास्ट है, और तीसरा सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ कि लेंसेज अफोर्डेबल हैं। सो, अगर आप मिररलेस यूज़र हैं और आपको प्राइम लेंसेज चाहिए तो अब ये दोनों प्राइम लेंसेज आपके पास में हैं जिनको आप खरीद सकते हैं। एफ टी सी अडॉप्टर के ऊपर पुराने D S L R F mount lenses को यूज़ करने की ज़रूरत नहीं है। अगर आपके पास कुछ सवाल हैं, कुछ डाउट है आपको, तो आप नीचे कमेंट बॉक्स में लिखकर आप मुझसे पूछ सकते हैं। और अगर आपको वीडियो पसंद आए तो उसको लाइक ज़रूर कीजिएगा and don't forget to subscribe my channel.